दोस्तों, अगर आपका गेमिंग चैनल है और आप लोग अपनी गेमिंग वीडियोस के thumbnail अट्रैक्टिव बनाना चाहते हो ताकि आपकी वीडियोस पे भी लोग क्लिक करें, और जाहिर सी बात है कि अगर आपकी वीडियोस का thumbnail अट्रैक्टिव रहेगा तो लोग ज़रूर से उस पर क्लिक करके आपकी वीडियोस देखेंगे, क्योंकि जो फर्स्ट इंप्रेशन होता है वो वीडियो का thumbnail ही होता है। सबसे पहले लोग thumbnail ही देखते हैं कि thumbnail कैसा है। जब thumbnail अट्रैक्टिव रहता है तभी लोग उस वीडियो पे क्लिक करते हैं और वीडियो को वॉच करते हैं। दोस्तों, अगर आप लोग भी अपनी गेमिंग वीडियोस के thumbnail अट्रैक्टिव बनाना चाहते हो तो आज का ये वीडियो आप लोग कंप्लीटली पूरा देखना। इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया है कि कैसे आप लोग कम समय में अपने गेमिंग वीडियोज़ के अट्रैक्टिव thumbnail बना सकते हो। दोस्तों, ये वीडियो थोड़ी सी लंबी ज़रूर हो सकती है, लेकिन इस वीडियो में जो भी मैंने जिस तरीके से आपको समझाया है, अगर आप लोग ये वीडियो पूरा देख लोगे तो भाई आप कम समय में अपनी वीडियोस के thumbnail क्रिएट कर पाओगे। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है राज और आप देख रहे हैं Raj Pasi YouTube channel. और हाँ दोस्तों, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर से ऑन कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्त, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में चाहे कोई भी गेम खेलते हो, जब आप लोग गेम प्ले की रिकॉर्डिंग करते हो और रिकॉर्डिंग करने के बाद जब आप लोग उस गेम प्ले की एडिटिंग करने के लिए काइनमास्टर एप्लीकेशन में जाते हो या फिर अदर कोई एप्लीकेशन से आप लोग वीडियो एडिट करते हो, सिंपली आपको करना क्या है, उस गेम प्ले की एडिटिंग करते समय आप लोगों को उस गेम प्ले में से आपको कोई एक स्क्रीनशॉट ले लेना है जो आपको अच्छा लगता है, जो आपको thumbnail पे यूज़ करना है, उसका एक सिंपली स्क्रीनशॉट ले लेना है। दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल रहने वाली है आप लोगों के लिए। इस वीडियो को ध्यान से पूरा देखिएगा। इस वीडियो में मैं आप लोगों को दो तरीका बताऊंगा thumbnail क्रिएट करने का, यानी कि दो तरह के thumbnail मैं क्रिएट करूंगा और आप लोगों को अच्छे तरीके से समझाऊंगा। एक एक चीज़ मैं आप लोगों को बारीकी से समझाऊंगा, बस आप लोगों को वीडियो ध्यान से देखना है। अब दोस्तों, सिंपली आपको करना क्या है, जो भी गेम प्ले आपने रिकॉर्ड किया है उसको काइनमास्टर एप्लीकेशन में एडिटिंग करने के लिए ओपन कर लेना है। अब दोस्तों, इसमें से आप लोगों को जो भी स्क्रीनशॉट लेना है, जो भी आप दिखाना चाहते हो अपने thumbnail पे, उसका स्क्रीनशॉट एक ले लेंगे। तो यहाँ से देखिए लेफ्ट साइड में आपको शेयर का बटन एक आता है, इसके ऊपर एक कैप्चर का बटन आता है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ कैप्चर एंड सेव का ऑप्शन आता है, इस, इसको सेव कर लेंगे। ये इमेज जो है आप लोगों की गैलरी में सेव हो जाएगी। दोस्तों, जब आप लोग अपनी गेम प्ले में से इस तरह का एक फ़ोटो कैप्चर करोगे तो ये जो फ़ोटो होती है इतनी ज़्यादा हाईलाइटेड नहीं होती है, तो हम इसको थोड़ा सा हाईलाइट करेंगे। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन में स्नैपसीड एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना होगा प्ले स्टोर पे जाके। तो यहाँ पे मैंने स्नैपसीड एप्लीकेशन पहले से ही इंस्टॉल किया हुआ है। और दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ अलग तरीका बताऊंगा और बहुत ही ईजी तरीका बताऊंगा आप लोगों को, जो कि आप लोग भी कर सकते हो। अगर आपको ज़्यादा एडिटिंग नहीं आती है तो भी आप लोग कर सकते हो बड़ी आराम से, और कम समय में आप लोग एक अट्रैक्टिव thumbnail बना सकते हो। तो यहाँ पर मैं इस फोटो को स्नैपसीड एप्लीकेशन में ओपन कर लेता हूँ। सबसे पहले दोस्तों, जब आप लोग इस फोटो को स्नैपसीड एप्लीकेशन में ओपन करोगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह का आ जाएगा। अब यहाँ पे राइट साइड में देखिए एक पेन का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे सिर्फ आपको दो ही काम करने हैं। यहाँ पे जो पहला ऑप्शन आता है, यहाँ पे पेन के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो ऊपर में पहला ऑप्शन आता है ट्यून इमेज का, इस पर क्लिक करेंगे। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जैसे आप लोग जो है ऊपर को स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे कई सारे ऑप्शन आ जाते हैं इस तरीके से, और नीचे को स्क्रॉल करोगे तो ये देखिए कई सारे ऑप्शन हैं। तो पहला जो ऑप्शन आता है ब्राइटनेस का, तो यहाँ पे ब्राइटनेस पे सिलेक्ट करके आप अपना जो फिंगर है उसको राइट साइड में इस तरीके से करोगे, लेफ्ट साइड में करोगे, यहाँ पे इस तरीके से इसको एडजस्ट कर सकते हो, इसका ब्राइटनेस कम या ज़्यादा कर सकते हो इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पे हम थोड़ा सा ये जो कॉन्ट्रास्ट है इसको हम यहाँ पे इस तरीके से बढ़ा लेते हैं, तीस या चालीस पे कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे सेचुरेशन है, सेचुरेशन को हम यहाँ पे बढ़ा लेंगे, इसको भी तीस या चालीस कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एम्बियंस है, इसको भी हम यहाँ पे इस तरीके से बढ़ा लेंगे, इसको भी तीस या चालीस पे ही कर देंगे। आप देख सकते हो जैसा कि आपका ये जो फ़ोटो था वो कितना ज़्यादा हाईलाइटेड हो चुका है। अब यहाँ पे नीचे हाईलाइट का ऑप्शन आता है, इसको भी हम इस तरीके से बढ़ा लेंगे। अब यहाँ पे एक शेडो का ऑप्शन आता है, शेडो को हम थोड़ा सा इस तरीके से कम कर लेते हैं। अब यहाँ पे जो लास्ट में सबसे नीचे जो ऑप्शन है इसको नहीं छेड़ना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए टिक मार्क का एक बटन बना हुआ है, इस पर क्लिक कर देंगे। ओके करते ही आप लोगों का ये जो इमेज है देखिए किस तरीके का हाईलाइट हो चुका है। लेकिन अभी एक और काम करना है आपको, यहाँ पे पेन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे डिटेल वाला ऑप्शन आता है दूसरे नंबर पे, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे भी कुछ इस तरह का ही है। जैसा कि आप लोग ऊपर को स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे नीचे वाला ऑप्शन सेलेक्ट हो जाएगा, नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे पहला ऑप्शन सेलेक्ट हो जाएगा। तो पहले ऑप्शन पे आपको सेलेक्ट करके यहाँ पे इस तरीके से राइट साइड में इसको हम इस तरीके से बढ़ा लेंगे, यहाँ पे पंद्रह या बीस रख लेना है। उसके बाद यहाँ पे शार्पनिंग का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे हम शार्पनिंग को थोड़ा सा ही बढ़ाएंगे, ज़्यादा नहीं, दस या पंद्रह इतना ही रहने देते हैं। उसके बाद यहाँ पे ओके कर देंगे। अब जो मेन काम है जो आपको करना है वो आप लोग थोड़ा ध्यान से समझिएगा, क्योंकि ये जो आपका इमेज है कितना ज़्यादा हाईलाइटेड हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे इस तरीके से करने के बाद यहाँ पे एक डन का बटन आता है, इस पर क्लिक करते ही आप लोगों का ये जो इमेज रहेगा वो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। अब दोस्तों आपको पिक्सल लैब एप्लीकेशन ओपन कर लेना है और यहाँ पे राइट साइड में थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो इमेज साइज है इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पे कस्टम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे एक ऑप्शन आता है youtube thumbnail का, इस पर क्लिक करके ओके कर देंगे। जैसा कि आपको पता ही होगा, अगर आप लोग पिक्सल लैब एप्लीकेशन से thumbnail बनाते होंगे तो आपको सब कुछ पता होगा, लेकिन यहाँ पे मैं किस तरीके से thumbnail बनाना आपको बता रहा हूँ वही चीज़ें आप थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। दोस्तों यहाँ पे जो ये टेक्स्ट आपको दिख रहा है इसको डिलीट कर लेंगे। डिलीट करने के बाद दोस्तों राइट साइड में नीचे की तरफ आप देख सकते हो यहाँ पे जो चौथा ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है कलर वाला इस पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है वो कलर का है, नॉर्मल कलर यहाँ पे आपको मिल जाते हैं जैसा आप रख सकते हो, लेकिन यहाँ पे आपको जाना है ग्रेडियंट वाले ऑप्शन पे। यहाँ पे ग्रेडियंट वाले ऑप्शन पे जाके आपको इस तरह का एक बैकग्राउंड जो है क्रिएट करना है। तो यहाँ पे बैकग्राउंड इस तरह का कैसे क्रिएट करना है आप देख लीजिए। यहाँ पे प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे दो लाइनें इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे पहला वाला जो है इस पर क्लिक करके यहाँ पे कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे इस तरीके का आपको कलर जो है बना लेना है एक। उसके बाद दूसरा जो है इस पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इसका, इसको जो है पूरा ब्लैक कर देंगे।
फिर यहाँ पे ओके कर देंगे। अब इस तरीके का आपको ये बैकग्राउंड तैयार कर लेना है और जो इमेज आपने स्नैपसीड एप्लीकेशन में जिसको हाईलाइट किया था, जो आपका गेम प्ले का स्क्रीनशॉट था, उसको यहाँ पे सबसे पहले सिलेक्ट करना है। अब दोस्तों इस इमेज को हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे और इसके साइज को हम इस तरीके से बड़ा कर लेंगे इस बैकग्राउंड के बराबर। तो यहाँ पे इस तरीके से हम यहाँ पे रख लेते हैं इसको। अब दोस्तों यहाँ पे आपको राइट साइड में नीचे की तरफ यहाँ पे तीसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और थोड़ा सा नीचे जाना है। यहाँ पे ओपेसिटी का ऑप्शन आएगा, इसको हम यहाँ पे कम कर लेंगे। यहाँ पे आपको 25 या 30 पे ही रखना है। तो यहाँ पे मैं चलिए 28 रख देता हूँ और इसको ओके कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपका ये जो बैकग्राउंड है कुछ इस तरीके का बन चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोग अपने thumbnail पे अपना फ़ोटो यूज़ करना चाहते हो या फिर अपनी गेम प्ले में से किसी भी कैरेक्टर का फ़ोटो यहाँ पे लगाना चाहते हो पीएनजी, तो आप लगा सकते हो। उसके बाद आपने अपनी गेम प्ले में क्या शो किया है, क्या दिखाया है, कितने किल किए हैं, ये सभी चीज़ें आप यहाँ पे लिख सकते हो। तो देखिए दोस्तों टेक्स्ट किस तरीके से लिखना है और किस तरीके से हाईलाइट करना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक पीएनजी फ़ोटो को ऐड कर लेता हूँ। जैसे कि मेरे पास एक कैरेक्टर है, एक पीएनजी इमेज है, मैं यहाँ पे सिलेक्ट करके आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ। उसके बाद आपको मैं बताता हूँ कि किस तरीके से आपको यहाँ पे टेक्स्ट लिखना है और उस टेक्स्ट को कैसे हाईलाइट करना है। अब दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने एक पीएनजी फ़ोटो ऐड कर दिया है। दोस्तों इस फोटो को मैंने गूगल से डाउनलोड किया था और नॉन कॉपीराइट जैसा कि आपको मिल जाएगा गूगल पर, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर आप लोग डाउनलोड नहीं करना चाहते हो तो सिंपली आप जो है अपनी फ्री फायर का गेम खेलते हो या फिर कोई भी गेम खेलते होंगे तो उसमें जो कैरेक्टर होते हैं उसका स्क्रीनशॉट लेकर आप उसको अच्छी तरीके से उसका जो बैकग्राउंड है उसको इरेज करके यहाँ पे उसको ऐड कर सकते हो, या फिर आप लोग अपना फ़ोटो भी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये फ़ोटो ऐड कर दिया है, ये पीएनजी फ़ोटो था। अब दोस्तों यहाँ पे जो तीसरा ऑप्शन है इस पर सिलेक्ट है। अब यहाँ पे इसका जो स्ट्रोक है इसको हम एनेबल कर लेंगे। स्ट्रोक को हम देखिए यहाँ पे बढ़ा लेंगे। आप स्ट्रोक चाहे जैसा रख सकते हो, यहाँ पे येलो कर सकते हो, ब्लैक कर सकते हो या वाइट कर सकते हो इस तरीके का। तो यहाँ पे हम येलो कर देते हैं, फिर इसको ओके कर देते हैं। अब थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पे शेडो का ऑप्शन आएगा, इसको एनेबल कर देंगे, ओके कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको लिखना है टेक्स्ट। अब टेक्स्ट किस तरीके से लिखना है, यहाँ पे प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि मैंने इस वीडियो में कितने किल किए हैं, ये सब लिख देता हूँ, और कौन सा मैच मैंने यहाँ पे प्ले किया था, कौन सा गेम प्ले मैंने यहाँ पे प्ले किया था, वो भी मैं उसके बारे में लिख देता हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कुछ लिख के आपको दिखा देता हूँ कि टेक्स्ट को किस तरीके से हाईलाइट करना है। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने लिख दिया है तैंतीस किल, यानी कि मैंने अपनी गेम प्ले में तैंतीस किल किए हैं। तो दोस्तों इसी तरीके से आपको भी लिखना है, जो भी आपने जितने भी किल किए हैं, जो भी आपने अपनी गेम में खेला है, जो परफॉर्म किया है, वही चीज़ आपको अपनी thumbnail पर लिख देना है। तो सिंपली इस तरीके से टेक्स्ट लिखने के बाद आपको यहाँ पे देखिए राइट साइड में फ़ॉन्ट का एक ऑप्शन मिलता है, ए वाला, इस पर क्लिक करेंगे, सेकंड नंबर पे है।
उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा नीचे जाएंगे, उसके बाद यहाँ पे फ़ॉन्ट का ऑप्शन आता है, यहाँ से आप कोई भी फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लेंगे। तो फिलहाल मैं ये वाला फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों इसके साइज़ को हम यहाँ पे इस तरीके से बड़ा कर देंगे। और दोस्तों अब आपको क्या करना है, अब यहाँ पे एक बैकग्राउंड का ऑप्शन आता है, देखिए यहाँ पे इस बैकग्राउंड वाले ऑप्शन को एनेबल कर देंगे। अब इसका बैकग्राउंड किस कलर का रखना है ये भी आप ध्यान से देख लीजिए। यहाँ पे मैं कर देता हूँ रेड कलर में। अब दोस्तों इसका जो बैकग्राउंड है इसके साइज को हम थोड़ा सा साइड साइड से बड़ा कर लेते हैं। यहाँ से मैं थोड़ा थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ। यहाँ पे इसका जो बैकग्राउंड है इसके साइज़ को हमने थोड़ा थोड़ा सा बढ़ा लिया है, लेकिन ऊपर से और नीचे से हमको थोड़ा सा कट करना है, यानी कि कम करना है। तो थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पे टॉप पेंडिंग आता है और यहाँ पे बॉटम पेंडिंग आता है, तो यहाँ पे हम थोड़ा थोड़ा सा इस तरीके से कम कर लेंगे। अब यहाँ पे लास्ट में एक और ऑप्शन आता है रिड्यूस का, तो इसको हम इस तरीके से बढ़ा लेंगे, इसको सात या आठ पे कर लेते हैं, फिर ओके कर देंगे। अभी जैसा कि देख सकते हो ये जो टेक्स्ट मैंने लिखा हुआ है कितना ज़्यादा हाईलाइटेड लग रहा है। अब दोस्तों जैसा कि देख सकते हो एक और टेक्स्ट मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है, जैसा कि आपको थोड़ा सा और आइडिया मिल जाएगा कि यहाँ पे किस तरीके से टेक्स्ट को हाईलाइट किया जाता है। दोस्तों यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप कोई भी thumbnail क्रिएट करते हो तो जो thumbnail का बैकग्राउंड कलर होता है उसको डार्क कलर में रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अगर डार्क कलर का बैकग्राउंड आपका है, कोई भी कलर आप ले सकते हो, जो भी आप उस thumbnail पे टेक्स्ट लिखोगे वो काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड दिखेंगे। अब दोस्तों ये जो नीचे मैंने टेक्स्ट जो है लिखा है इसका भी कलर मैं चेंज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ येलो। अब इसका जो फॉन्ट है इसके साइज़ को भी हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे इस तरीके से रख देते हैं। अब दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने बस इतना ही टेक्स्ट लिखा हुआ है। आपको अपने thumbnail पे जो भी लिखना है, जो भी आपने अपनी गेम प्ले में किया है वो यहाँ पे लिख सकते हो। कौन सा मैच आप खेल रहे थे वो भी यहाँ पे लिख सकते हो। तो ये सभी चीज़ें आप अपने thumbnail पे ऐड कर सकते हो। फिलहाल के लिए मैंने बस आपको एग्जांपल के लिए यहाँ पे बता दिया कि आपको इस तरीके से टेक्स्ट लिखना है, इस तरीके से हाईलाइट करना है। तो दोस्तों ये तो हो गया पहला तरीका कि आप लोग इस तरीके से thumbnail क्रिएट कर सकते हो। अब दोस्तों मैं जो दूसरा तरीका बताने जा रहा हूँ ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब दोस्तों यहाँ पे जो दूसरा तरीका है thumbnail क्रिएट करने का, दोस्तों आपको सिंपली करना क्या है, जैसा कि हमने पहला स्क्रीनशॉट लिया था इस तरीके से, तो आपको अपनी गेम प्ले में से कोई भी एक स्क्रीनशॉट ले लेना है और सिंपली आप लोगों को अपनी स्नैपसीड एप्लीकेशन में इस फोटो को ओपन कर लेना है और इसको हाईलाइटेड कर लेना है, यानी कि कलर वगैरह अच्छे तरीके से सेट कर लेना है। तो यहाँ पे सारा कुछ करने के बाद आपको इस फोटो को अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन में ओपन कर लेना है। अब यहाँ पे थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे राइट साइड में, यहाँ पे इमेज साइज पे जाएंगे, यहाँ पे कस्टम पे क्लिक करके आपको youtube thumbnail पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे ओके कर देना है। अब ये जो बैकग्राउंड आप लोग देख रहे हो फर्स्ट क्लास आप लोगों का ये जो youtube का जो thumbnail होता है सेम उसी के साइज में सेलेक्ट हो चुका है। अब दोस्तों इसमें आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, जो भी आप लोग इस पर टेक्स्ट लिखोगे बस उसी पे आपको ज़्यादातर फोकस रखना है। जो आपका टेक्स्ट होगा उसको काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड करना है। तो यहाँ पे प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे मैं कुछ भी लिख देता हूँ, जैसा कि मैंने पिछले thumbnail पे लिखा था कि तैंतीस किल मैंने किए थे, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पच्चीस किल और यहाँ पे मैं कुछ और भी लिख दूंगा जिससे कि आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग जाएगा कि टेक्स्ट को किस तरीके से हाईलाइटेड करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जो टेक्स्ट है इस पे जो लिखा हुआ है, यहाँ पे कलर वाले ऑप्शन पे जाएंगे और इसका जो कलर है, यानी कि अब जो बैकग्राउंड था वो तो येलो था, अब येलो पे कौन सा कलर बेस्ट लगेगा यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लैक।
तो ब्लैक जैसे ही क्लिक करता हूँ तो देखिए अभी कितना ज़्यादा हाईलाइटेड लग रहा है। तो अब आपको यहाँ पे जो भी आपको लिखना है कुछ इसी तरीके से आपको देखिए कलर जो है सोच समझ के रखना है, या फिर आप लोग उस टेक्स्ट का बैकग्राउंड जब एनेबल करते हो तो यही चीज़ को आप ध्यान रखना है कि आप लोग कौन सा कलर अपने मतलब टेक्स्ट के बैकग्राउंड में एनेबल कर रहे हो, या फिर अगर आपने बैकग्राउंड एनेबल नहीं किया तो आप अपने thumbnail पर कौन सा टेक्स्ट किस कलर का आप ऐड कर रहे हो, यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अभी जैसा कि आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का सिंपल सा आपका जो है thumbnail बन चुका है, लेकिन आपका ये जो thumbnail है काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है, जैसा कि आप देख सकते हो। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग अपनी गेमिंग वीडियोस के लिए अट्रैक्टिव thumbnail जो है बहुत ही आसानी से क्रिएट कर सकते हो। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। तो चलिए दोस्त आज की इस वीडियो में बस इतना ही।